हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस नए चैनल में। दोस्तों आज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं जिसमें प्रधानमंत्री रोजगार योजना। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि आपको बता दें कि प्रधानमंत्री जी द्वारा आपको 10 से 15 या 20 लाख रुपए जितना इच्छा करे आप उतना पैसे ले सकते हैं। 10, 15, 20, 25 जितना मन करे तितना पैसे लाख रुपए ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको ये पैसे बस उन्हीं छात्रों को मिलेंगे जो कि कक्षा 10वीं या 12वीं पास कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि उन सभी छात्रों को मिलेंगे रोजगार के रूप में, जो कि इसमें आप अपना योगदान देकर यदि आप इससे पैसे ले सकते हैं और इससे लेकर पैसे आप कुछ रोजगार कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस पैसे को आपको वापस भी करने पड़ेंगे, पर इसमें कैसे वापस करने पड़ेंगे आपको कुछ अच्छे खासे इसमें फ़ायदे भी मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप 10 लाख लेते हैं तो आपको कितने ब्याज देने पड़ेंगे और कितने आपको छूट भी मिलते हैं इसमें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, जिसमें बता दें कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना को लेकर सरकार द्वारा एक बहुत बड़ा अहम अपडेट निकाला गया है, जिसमें कि बोला गया है कि इन पैसों को उन सभी एक्टिव छात्रों को दिए जाएंगे जो कि कुछ करने के इच्छुक हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं कि हम भी रोजगार के तहत कुछ कर सकें, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें कि रोजगार के तहत यदि आपकी कुछ करने की इच्छा है तो आप इसमें कर कर पैसा लेकर अच्छा खासा कोई काम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसके बारे में कुछ पहले बताते हैं कि इसकी शुरुआत कैसे हुई और इस इसको किन छात्रों को दिया जाएगा, कैसे क्या होता है, इनके बारे में सभी डिटेल बताएंगे। और इसमें बताएंगे कि आप इस इसमें कैसे फॉर्म भर सकते हैं और कैसे पैसे ले सकते हैं और कैसे आप अपना एक अच्छा खासा रोजगार चालू कर सकते हैं या फिर आप सरकारी रोजगार ही डाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए बताते हैं पहले। इससे पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर बता दें दोस्तों कि आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कुछ ऐसे ही, जिसमें कि कब लागू हुआ था, कब प्रधानमंत्री जी द्वारा ये रोजगार योजना कब चलाया गया था, हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जी द्वारा शुरू की गई एक योजना है, जिसमें बता दें कि आपको ये प्रधानमंत्री रोजगार योजना जो कि हमारे प्रधानमंत्री जी द्वारा ही एक चालू की गई योजना है, जिसके तहत भारत सरकार हमारे देश के बेरोजगार युवाओं, जैसे इसमें बहुत बेरोजगारी है, इस इन सभी युवाओं को स्वरोजगार प्रदान करने के लिए, जी हाँ दोस्तों, स्वयं से रोजगार प्रदान करने के लिए उनको ये पैसे दिए जा रहे हैं, जिससे ऋण सहायता प्रदान कर रही है। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि आपको ये पैसे दिए जाएंगे और आप एक अच्छे खासे कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं इतनी मोटे रकम में। जी हाँ दोस्तों, पैसे को लेकर किसी भी युवा को किसी भी तरह की तकलीफ ना हो, इसके लिए ये सरकार द्वारा चलाया गया है। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि आप पैसा लेकर बहुत अच्छे खासे तरीके से अच्छा खासा कोई रोजगार खोल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इसके बारे में थोड़ा सा और डिटेल जान लेते हैं। आपको यहाँ पर मालूम ही है, योजना का नाम प्रधानमंत्री रोजगार योजना शुरू की गई पीएम नरेंद्र मोदी जी द्वारा। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री जी द्वारा शुरू की गई, जो कि वर्ष 2023 में लाभ व्यवसाय शुरू कीजिए करने के लिए ऋण लोन। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि आप व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। लाभार्थी देश के सभी शिक्षित बेरोजगार युवा, जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी बेरोजगार हैं तो आप भी ले इसका ले सकते हैं। उद्देश्य कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराना। जी हाँ दोस्तों, कम ब्याज दर यानी आपको समझ लीजिए ब्याज ही नहीं रहेगा बल्कि आपको कुछ छूट भी मिल सकती है। यदि आपका ये रोजगार योजना अच्छा खासा सक्सेस हो गया तो आपको सरकार की तरफ से कुछ नए फंड भी दिए जाएंगे, अमाउंट कुछ अच्छा खासा दिया जाएगा आपको उपहार के रूप में, जिसमें आपको आवेदन प्रक्रिया बता दें तो आप आवेदन प्रक्रिया में आप ऑनलाइन रजिस्टर भी कर सकते हैं। श्रेणी में आप केंद्र सरकारी योजना जैसे भी ये इसमें शामिल है। अगर आधिकारिक वेबसाइट पे आप इसमें अगर आप चाहें तो फॉर्म अपना अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कि P M R P Y dot G O V dot in पर आप जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जाकर अच्छे से आप इसमें अपना नाम दर्ज कर कर अच्छा खासा पैसा ले सकते हैं। PM रोजगार योजना का उद्देश्य आप तो को बता चुके हैं, जिसमें कि सभी बेरोजगार युवाओं को रोजगार स्वरोजगार के तहत कुछ पैसे दिए जाते हैं। PM रोजगार योजना के तहत ब्याज के बारे में कुछ बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसमें प्रधानमंत्री रोजगार योजना के तहत यदि आप पैसे लेते हैं तो आपको अलग-अलग तरीके से ब्याज देने पड़ेंगे। ये नहीं कि 10 लाख वाले को भी उतना ब्याज और पंद्रह पच्चीस हज़ार वाले को भी उतना ही ब्याज, तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। जिसमें पच्चीस हज़ार रुपये लेते हैं तो आपको 12% का ब्याज देना पड़ेगा और 1 लाख रुपए लेते हैं तो 15% का आपका ब्याज देना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि आपको बता दें कि इतने ही ब्याज आपको देने पड़ेंगे, जो कि बहुत ही अच्छे खासे अमाउंट पे आपको मिल जाएंगे। जिसमें कि बता दें योजना के तहत बदलाव एवं मुख्य मुख्य तथ्य आपको बता दें कि इसमें आपकी आयु सीमा यानी आपकी आयु जो है कि 35 से लगभग 45 वर्ष कर दी गई है, जिसमें कि आप यदि आप 35 से 45 वर्ष के बीच में हैं तो इसमें आप ले सकते हैं। जिसमें कि आप 10वीं कक्षा पास होने चाहिए या घटाकर 8वीं कक्षा तक कर दी गई, आप 8वीं भी पास हो सकते हैं तो आप ले सकते हैं। जिसमें कि केंद्र सरकार द्वारा बताया गया है कि प्रति प्रोजेक्ट लागत अधिकतम सीमा 1 लाख रुपए से बढ़ाकर 2 लाख रुपए तक कर दी गई है। अधिकतम 5 लाख रुपए तक भी आप ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत बड़ी अपडेट है। यदि आप भी ऐसे ही अपडेट पाना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिसमें कि आपको देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत ढेर सारे अमाउंट लिखे गए हैं। आपको जो इच्छा करे तो ले सकते हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री खोज के तहत लगने वाले उद्योग में आप इन सभी में अपना अच्छा खासा रोजगार खोल सकते हैं, जिसमें कि आपको खनिज आधिकारिक उद्योग, इंजीनियर और गैर पारंपरिक ऊर्जा उद्योग, रासायनिक आधारित ऊर्जा, रासायनिक आधारित उद्योग और वस्त्र उद्योग, इन सभी उद्योगों में आप अपना कुछ अमाउंट लगाकर अच्छा खासा रोजगार खोल सकते हैं, जिसमें कि सरकार द्वारा कुछ छूट भी मिलेंगे। PM रोजगार योजना के लाभ एवं विशेषताएं आपको बता दें कि आप इसमें लाभ लेते हैं तो यदि आप इसमें पैसे ले लिए तो आप एक अच्छा खासा व्यवसाय भी खोल सकते हैं और आपको बहुत ही कम पैसे पर ब्याज मिल जाएंगे। और आपको बता दें कि इसमें आप बहुत अच्छे खासे तरीके से एक अच्छा खासा रोजगार खोलकर अच्छे खासे तरीके से पैसे कमा सकते हैं और आपके इसमें पैसे कभी काल को छूट भी हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसमें कि यदि आपने अच्छा खासा रोजगार चालू कर दिया तो आपको कुछ नए अमाउंट भी मिलेंगे सरकार की तरफ से, आपको लगभग उन पैसों को माफ़ कर दिया जाएगा। यदि आप अच्छा खासा रोजगार चलाते हैं तो आपको कुछ नए अमाउंट के फंड के रूप में मिल जाएंगे, आपको पुरस्कार के रूप में। यहाँ पर यदि आप इससे पैसे लिए तो आप यहाँ पर चाय बागवानों, मछली पालन, मुर्गी पालन, सुअर पालन और बागवानी पालन को बढ़ावा दिया जा सकता है। आप बहुत ढेर सारी चीज़ें चीज़ों को यहाँ पर आप खोल सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें आयु सीमा दी गई है और आवेदक से पहले किसी भी बैंक से आप ऋण न लिए हों। जी हाँ दोस्तों, और आपको बता दें कि यदि आप इसमें फॉर्म भरना चाहते हैं तो कैसे आप भर सकते हैं। यहाँ पर आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, पहचान पत्र शुरू करने के लिए व्यवसाय शुरू करें, मोबाइल नंबर, फोटो आदि आपको डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे। तो आपको यदि आवेदन करना हो तो आप आवेदन कैसे कर सकते हैं। यदि आप चाहें तो इसमें आवेदन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से कर सकते हैं। आप सरकारी वेबसाइट पे जाकर आधिकारिक वेबसाइट पर जाना और वहां से आप वेबसाइट पर आप अपना कर सकते हैं। तो इस वीडियो को इसी पर एंड करते हैं, तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।